Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग European Cricket League T10 की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर CIYMS versus Ariana AKIF के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट इसी यूट्यूब चैनल पर कवर करेंगे। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियो मिलेंगे, साथ ही में वुमन प्रीमियर लीग का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है तो आप लोग उसको भी देख सकते हो यूट्यूब चैनल के अंदर मेरी। और इसके साथ साथ यहाँ से आपको शारजा हंड्रेड और यहाँ पर असम प्रीमियर लीग के वीडियो मिल जाएंगे। सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही में telegram channel से भी जुड़ जाएगा, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक अटैच किया हुआ है। इनकेस लिंक वर्क ना करें तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको telegram channel पर मिल जाएगी। बात करें इस मैच की, तो ये मैच शाम को चार बजे कर्टमा ओवल कर्टमा स्पेन में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ से बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। देखो एक सौ दस के प्लस आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आएगा, इसके आसपास आपको आराम से स्कोर बनता हुआ नजर आ सकता है। तो सबसे पहले ऐसे बात करते हैं ऐसे, अ, CIC की। तो CIC जो है वो एक्चुअली यहाँ पर आयरलैंड का क्लब है और आयरलैंड, अ, आयरलैंड की तरफ से जो डोमेस्टिक वगैरह खेलते हैं, कुछ अंडर नाइनटीन प्लेयर हैं और कुछ यहाँ पर आउट ऑफ आयरलैंड भी है, लेकिन ज़्यादातर यहाँ पर ये जो क्लब है क्लब पूरा आयरलैंड का ही है। <clears throat> ओपनिंग में ऐसे क्रिस डॉगर्टी और जॉन मचेट दोनों ने ओपनिंग करवाया। अभी बात करें ऐसे जॉन मचेट ने इसके पहले आयरलैंड इलेवन की तरफ से खेला था, जब, अ, यूरोपियन टी ट्वेंटी की पिछले साल ही मैचेस हुई थी, जहां पर, अ, स-, मिस के सारे कंट्रीज़ की एक इलेवन करके टीम थी, जैसे अफगानिस्तान इलेवन, आयरलैंड इलेवन। तो वहाँ पर इन्होंने दस मैचेस खेली थी, जहाँ पर करीबन इक्कीस के एवरेज से इन्होंने एक सौ दस रन, एक सौ एक रन भी किए थे। एक ये प्लेयर खेला था और इनके अलावा यहाँ पर एक और प्लेयर खेला था, अ, ये खेला था यहाँ से, अ, मार्कस मैककोलोफ। और बाकी के जितने भी सारे प्लेयर्स हैं वो सारे प्लेयर्स, अ, टी टेन की बात करो तो इसी में पहली बार खेलेंगे। डॉकर्टी की बात करो तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, विकेट कीपर बल्लेबाज है। लीस्ट टीम में करीबन पच्चीस के एवरेज से छः मैच के अंदर एक सौ चौबीस रन करके आया रहा है और वेरी इंपॉर्टेंट पिक बंदा रहने वाला है। और ये जो लिस्ट खेला है ना, ये किसकी तरफ से, यहाँ पर आयरलैंड की तरफ से ही खेला हुआ है, तो वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको लेके जाना है विकेट कीपिंग सेक्शन से अगर देखते हैं तो।
इनके अलावा ऐसे जॉन मचेट पिछली टूर्नामेंट के अंदर काफ़ी अच्छा कर रहे थे और वहाँ पर रेगुलर बेसिस पर इन्होंने ओपनिंग किया था। तो यहाँ पर भी मुझे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर भी ओपनिंग करवा सकते हो। तो दस मैच के अंदर करीबन इक्कीस के वजह से एक सौ एक रन किए थे। ट्राई कर सकते हो इस प्लेयर को, रिस्क ले सकते हो इस प्लेयर के ऊपर। बाकी यहाँ पर जेसन वान डेर मर्व को जरूर ट्राई करिएगा। दस मैच के अंदर करीबन एक सौ चौरासी रन किए किए उन्होंने, लेकिन ये जो किया है इन्होंने, जो परफॉर्मेंस किया है वो दिया है उन्होंने ओडीडी में, यानी कि वनडे डोमेस्टिक लेवल की जो वनडे मैचेस वगैरह खेले उन्होंने वहाँ पर दिए, लेकिन अंडर फिफ्टीन या अंडर नाइनटीन में खेले यहाँ से आयरलैंड की तरफ से। तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो। इनके अलावा ऐसे Mark Best left handed batting करवा लेते हैं और राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाजी करवा लेते हैं। फर्स्ट क्लास करियर में चार मैच के अंदर करीबन बीस की वजह से 120 रन किए हुए हैं। इस बंदे को आप लोग डिफरेंशियल में ट्राई कर सकते हैं। अभी देखो आपको क्या करना है ना, इन दोनों प्लेयर में से किसी एक को आपको जरूर लेना है। खासतौर पर यहाँ पर I think यहाँ पर जेसन वान डेर मर और यहाँ पर मार्क बेकेट बेस्ट दोनों ही बेस्ट है। इन दोनों में से किसी एक को आप लोग ट्राई जरूर करिएगा। एडम कैनेडी की बात करूँ तो तीन मैच के अंदर करीबन छत्तीस रन किए उन्होंने, लेकिन ये किए उन्होंने कहाँ पर, तो ओडीडी के अंदर किए हैं, जहाँ पर उन्होंने बारह ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए दो विकेट्स भी निकाले हुए हैं। डिफरेंशियल में ट्राई करना है इनको। बाकी रॉबिन्सन वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, डेफिनेटली लेके जाना है। ये भाई साहब आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से एडवांटेज देंगे, इवन बैटिंग से ये ऊपर भी प्रमोट हो सकते हैं, तो इस बंदे को जरूर ट्राई करना है हमें। चौदह मैच खेले जहाँ पर करीबन उन्नीस की वजह से दो सौ अट्ठाईस रन है, बाईस विकेट निकाले उन्होंने छत्तीस पॉइंट एक ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो डेफिनेटली हमें उनको लेके जाना है। इनके अलावा ऐसे जैक ब्रिटी ओके ओके रहेंगे, ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई करोगे। यहाँ पर एलन काउंट एलन कोल्टर को आप लोग जरूर ट्राई करेगा। दो मैच के अंदर तीन विकेट है, राइट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, या से शुरुआत में या फिर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करता हुआ दिखेगा, तो इनको ट्राई कर सकते हो। इनके अलावा ऐसे ये player very important Carson McCullers, जो कि इन्होंने लास्ट यानी कि पिछले साल टी टेन खेला है इन्होंने आयरलैंड इलेवन की तरफ से, तो इनको डेफिनेटली लेके जाना है। सात मैच के अंदर आठ विकेट है, आठ ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। इनके अलावा ऐसे मुल्डर मुल्डर जो है यहाँ पर इंटरनेशनल प्लेयर है, टीम इन आयरलैंड की तरफ से इन्होंने इंटरनेशनल मैचेस के लिए आठ, जहाँ पर उन्होंने बारह विकेट निकाली, डेफिनेटली लेके जाना है। इवन यहाँ पर इस प्लेयर को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता हूँ। लेग ब्रेक गेंदबाज है, विकेट टेकर गेंदबाज है। आप देख सकते हो यहाँ पर आयरलैंड की तरफ से भी उन्होंने आठ मैच खेली है जहाँ पर बारह विकेट निकाली, विकेट टेकर गेंदबाज है, वेरी इंपॉर्टेंट। और एडम हाइसली की बात करूँ तो ये ओके ओके रहेगा। और बाकी बेंच से दो प्लेयर बचते हैं, इस, इनके रिकॉर्ड्स वगैरह मिले नहीं, लेकिन कुछ भी अपडेट रहेगी अगर लाइनअप में दिखते हैं तो इनके रिकॉर्ड वगैरह मैं टेलीग्राम में पहुंचा दूंगा। इसके अलावा ऐसे अकीफ की बात करते थे तो अकीफ में जो प्लेयर है यहाँ पर इंडियन और पाकिस्तान सारे मिक्स हैं। ओपनिंग की बात करो तो यहाँ पर नसीर बलूच और यहाँ पर धीरज मल्होत्रा दोनों ओपनिंग करवा रहे हैं और दोनों ही इंपॉर्टेंस रह सकते हैं। देखो बैटिंग ऑर्डर है थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, ये थोड़ा आपको एडजस्ट करना पड़ेगा। फिर भी लाइनअप जब आउट होगी तब आखिरी के जो तीस मिनट बचते हैं ना, वो तीस मिनट में इनकी ऑफिशियल लाइनअप आउट होती है। ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर जो होता है, बैटिंग ऑर्डर यहाँ पर मिस के आ, वो बाहर निकालते हैं मिस के तो वहाँ पर मैं आपको टेलीग्राम के अंदर अपडेट करवा दूंगा, उनका जो ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर है वो मैं आपको टेलीग्राम के अंदर पहुँचा दूंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। और इंपॉर्टेंस की बात करें तो देखो Nasir Baloch very important pick रहेंगी, ग्यारह मैच के अंदर करीबन तिरपन के एवरेज से दो सौ तिरसठ रन है और वहाँ पर उन्होंने बीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए नौ विकेट भी निकाले हुए हैं। तो I think as a player के साथ इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। इनके अलावा ऐसे Dheeraj Malhotra very important pick, ये बंदा मेरा कैप्टन रहने वाला है। यहाँ पर स्मॉल लीग की बात करूँ, ग्रैंड लीग की बात करूँ, ये बंदे को कैप्टन करना है हमें। इनके अलावा ऐसे देवरचंद दास की बात करूँ तो इनको एज अ प्लेयर लेके जाना है, बाईस मैच के अंदर करीबन बीस के एवरेज से चार सौ सत्रह रन है, सत्ताईस ओवर की गेंदबाजी करते हुए दस विकेट्स भी निकाले हैं। एज अ प्लेयर ट्राई करोगे। संबित पट्टनायक को ट्राई कर सकते हो। ये भाई साहब का कैसा है ना कि जब चलते हैं तब यहाँ पर पचास साठ रन की पारी भी खेल लेते हैं, तो इस प्लेयर को डिफरेंशियल में जरूर ट्राई करेगा। इनके अलावा वैसे देवरचंद दास दो बार नाम आ गया है, कोई बात नहीं। यहाँ पर मैंने देवरचंद दास को हम लोग यहाँ पर चौथे नंबर पर रखते हैं और संबित पट्टनायक को मैं तीसरे नंबर पर रखूँगा। इनके बाद आगे का बैटिंग ऑर्डर हम लोग सेटअप कर लेते हैं। बात करें ऐसे खालिद मोहम्मद की, तो खालिद मोहम्मद यहाँ पर ओके ओके रहेगा, डिफरेंशियल में ट्राई करोगे। यहाँ पर हार्दिक विर्क अच्छा प्लेयर है, लेकिन पिछली टूर्नामेंट ठीक ठाक रही थी। रिस्क लेना चाहो तो इस प्लेयर के ऊपर रिस्क ले सकते हो, बड़ा कर सकता है कभी भी यहाँ पर अपने परफॉर्मेंस को यहाँ से बड़े स्कोर में तब्दील कर सकता है, तो ट्राई कर सकते हैं यहाँ पर। इनके अलावा ऐसे बात करें श्रीकांत मेडावार मेडावार अपू ओके ओके रहेंगे। इनके अलावा ऐसे ओक्ताई गुलामी ठीक ठाक यहाँ पर अगर कोई चॉइस ना मिले तो ट्राई करेगा। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाज है, बाईस मैच के अंदर बारह विकेट है, ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। बाकी इन दोनों प्लेयर को जरूर ट्राई करिएगा, ऐसे कृष्णा दिगुमूर्ति और यहाँ पर सैदिक सहक को ट्राई करिएगा। बाकी एक प्लेयर बचता है तो इसमें से I think खेल सकता है यहाँ पर, क्या तो अजीजी खेल सकते हैं या फिर राहतुल्ला खेल सकता है, क्योंकि हमने यहाँ पर दस ही प्लेयर ऐड किए थे तो एक नाम दो बार ऐड हो गया था, तो यहाँ पर आ, मैंने यहाँ पर इनको हटा दिया है ताकि हमको और और भी आसानी रहेगी समझने में। तो ओके, तो वही कर लिया हमने। तो आ, बात करें इसमें तो कोई भी एक प्लेयर खेलेगा, बाकी और कोई भी खेलेगा तो इनके अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिल मिल जाएगी, तो आप लोग टेलीग्राम से जुड़ जाएगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो बात करें पर विकेट कीपिंग सेक्शन की, तो डोहर्टी को मैं डोघाटी को मैंने लिया है, डफर्टी डोघर्टी जो भी पढ़ो, यहाँ से आप लोग एच विर्क को भी ले सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर एस पट्टनायक, डी दास और मैंने यहाँ पर जे वन डेयर मरो को लिया है। अभी देखो हसली के बारे में बात करूँ तो इनके एक ही मैच के रिकॉर्ड मिले, वहाँ पर उन्होंने ना दसवें नंबर पर बैटिंग की थी और ओवर्स नहीं करवाई थी। तो I think यहाँ पर इनके बारे में अभी रिस्क लेना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि और बाकी के सारे प्लेयर्स के बारे में हम लोग जानते हैं, इनके बारे में ज़्यादा कुछ जानते नहीं, तो इसके लिए हम लोग जिनके बारे में जानते हैं हम लोग उनके बारे में ही, यानी कि उस प्लेयर के ऊपर भरोसा ज़्यादा करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में मैंने ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर जे मुल्डर है, डी मल्होत्रा है, एन बलूच और सी रॉबिन्सन के साथ जे मचेट हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और ऑलराउंड यहाँ से बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर सी मैककॉलोफ और यहाँ पर एस सहक हमारी टीम के अंदर रहने वाले हैं। बाकी ऑप्शन सारे मैंने वीडियो के अंदर बता दिए, तो आप लोग जो कुछ चेंजेस वगैरह करना चाहो अपने अकॉर्डिंग चेंजेस कर सकते हो।
मेरी टीम की बात करूँ तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। जैक मुल्डर कैप्टन रहेंगे क्योंकि इंटरनेशनल प्लेयर है तो भरोसा हमारा इनके ऊपर ज़्यादा रहेगा। वाइस कैप्टन ने मैंने ऐसे धीरज मल्होत्रा को किया है, लेकिन आप क्या कर सकते हैं ऐसे धीरज मल्होत्रा टी टेन के प्रतिष्ठित प्लेयर है, ऐसे काफ़ी अनुभवी प्लेयर है और हर एक मैच के अंदर रेगुलर परफॉर्मेंस देंगे, तो आप लोग इनको कैप्टन करते हुए आप लोग मुल्डर को वाइस कैप्टन कर सकते हो। और एक परफॉर्मेंस है यहाँ पर एन बलूच के ऊपर भरोसा कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। बाकी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, याद रहे जो टीम है डेमो है, फाइनल आपको टेलीग्राम में मिलने वाली है फाइनल लाइनअप के बाद, तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, इनकेस लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाइए, सर्च करिए FANTASY DECENT CHALLENGER या फिर आप सर्च करिए at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो सिंपली आपको उसे ज्वाइन कर लेना है क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर दी जाएगी। या अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक नई सरप्राइज वीडियो के साथ। तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।